Welcome to Anupama hospital. आज हम लोग बात करेंगे GFR के बारे में, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, जो कि आप लोग GFR के आधार पे ही kidney failure का स्टेजिंग होता है। जैसे यदि GFR 90 से ज़्यादा है तो स्टेज 1 हुआ, 90 से 60 तक बोलते हैं स्टेज 2, 60 से 30 तक स्टेज 3 और 30 से 15 तक स्टेज 4 और 15 से बिलो स्टेज 5। इस तरह से स्टेजिंग करते हैं। मतलब GFR जो जो घटते जाएगा समझिए kidney ज़्यादा फेल हो गया। GFR मतलब kidney का फिल्ट्रेशन। ये देखिए, ये जो आप देख रहे हैं, ये जो kidney देख रहे हैं, ये kidney है। देखिए ये kidney है और इसका अंदर का सेक्शन काट के क्रॉस सेक्शन ये है kidney का। kidney जो फेल होने की बात होती है, ये बहुत कंफ्यूजन है लोगों में कि kidney फेल नहीं होता है, kidney का फिल्ट्रेशन प्रोसेस घट जाता है, जिसकी वजह से हम लोग कहते हैं कि GFR घट गया और GFR घटने को ही किडनी फेल कहते हैं। देखिए ये सब जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं, 1 2, ये सब जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं, यहीं से kidney का फिल्ट्रेशन प्रोसीजर होता है और फिल्टर करके यूरिन इसमें आता है, यूरिन फिर यूरेटर के थ्रू ये ब्लैडर है, ये ब्लैडर में आता है। तो GFR जो घटता है, इसके पीछे सिंपल सा रीजन है कि ये फिल्ट्रेशन प्रोसेस में कोई न कोई ब्लॉकेज या ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है। जैसे कि चाय छांकते हैं, चाय की छकनी में जैसे चाय जम जाता है, उसका फिल्ट्रेशन प्रोसेस जाम हो जाता है। एग्जैक्टली वैसे ही kidney में भी, क्योंकि इसका भी काम फिल्टर है, तो ये भी जाम हो सकता है। आपको जो लोग ये कहते हैं कि kidney ठीक नहीं हो सकता वापस, आपको सिंपली गुमराह कर रहे हैं। kidney का खराब होना कोई परमानेंट डैमेज kidney का नहीं है, ये सिर्फ फिल्ट्रेशन प्रोसेस के ब्लॉकेज होने का है। यदि आदमी को डिटॉक्स किया जाए, टॉक्सिन निकाला जाए और ये जितना भी जाम हो गया है उसको जाम को हटाया जाए, जिसका ऑलरेडी हम लोगों ने मेटाबॉलिक चिकित्सा के थ्रू और नेचुरोपैथी वगैरह में बहुत बरसों से इस पद्धति को अपनाया जा रहा है और लोग kidney फेलियर से निजात पा रहे हैं। कहने का सेंस समझिए, ये गलतफहमी की वजह से ही kidney का फेल ठीक नहीं हो रहा है, क्योंकि एक kidney का मरीज मंथली 50,000 रुपया खर्च करता है, हेल्थ सिस्टम को देता है, और इस व्यापार को क्योंकि लोग बनाए रखना चाहते हैं, इसीलिए हर एक डॉक्टर, हर एक व्यक्ति, हर एक इंसान एक ही बात बोलता है कि ये kidney ठीक नहीं हो सकता, इसमें ट्रांसप्लांट कराइए या तो डायलिसिस कराइए। क्योंकि लोग डायलिसिस नहीं करा पाता है लंबा समय तक, तो ट्रांसप्लांट कराइए। इस चीज़ को इसीलिए बढ़ावा दिया जाता है क्योंकि ये एक उद्योग बन चुका है, ये बहुत बड़ा उद्योग है और धीरे धीरे अभी स्थिति कुछ सालों में ऐसी हो जाएगी कि डायबिटीज़ से ज़्यादा लोग kidney के आपको मिलेंगे, क्योंकि ये उद्योग काफ़ी अपना एक्सपेंशन कर रहा है, लोगों को समझा रहा है। इवन आजकल हम लोग क्या देख रहे हैं कि अलग अलग मेडिसिन का जो भी एलोपैथिक में मेडिसिन आ रही है वो अब ज़्यादा डोज में दिया जाता है पहले की अपेक्षा। इससे मेडिसिन की वजह से kidney फेलियर का संख्या बढ़ते जा रहा है और क्योंकि लोग जागरूक हो रहे हैं, इससे डायबिटीज़ की मात्रा घट रही है। डायबिटीज़ के मरीज खान पान को सुधार के डायबिटीज़ से मुक्ति पा रहे हैं, लेकिन kidney फेलियर से उसको मुक्ति नहीं मिल पा रही है, क्योंकि बहुत सारा चीज़ है kidney फेलियर में इन्वॉल्व, जैसे कि आपको डायबिटीज़ है, हाई ब्लड प्रेशर है, गलत टाइप का भोजन है, आप जितना भी भोजन गलत करते हैं, फिर बहुत सारा मेडिसिन है, पेस्टिसाइड है, ये सब मिला के kidney को फेल करता है। हम लोग डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में कि ये जो फिल्ट्रेशन प्रोसेस है, ये जो जाम लग जाता है, जो हम लोग बोलते हैं कि ये फिल्ट्रेशन जाम हो गया, ये जाम में गंदगी कहाँ से आती है, क्यों किसी किसी आदमी का फिल्ट्रेशन जाम हो जाता है, किसी किसी का नहीं होता है, इसके पीछे का रीजन क्या है। कुछ लोगों का kidney बहुत बचपन में ही खराब हो जाता है, कुछ लोगों का kidney कितना भी गलत खाना खाते हैं नहीं खराब होता है। आखिर ये वजह, इसके पीछे क्या रीजन है? ये इसके पीछे भी रीजन को नेचुरोपैथी ने डिस्कवर कर लिया है। ये अब पता चल चुका है कि कुछ खास लोगों में, और यदि आप अर्ली आएंगे, थोड़ा अर्ली स्टेज में यदि हमारे पास लोग आते हैं, तो हम लोग उसको क्यों kidney फेल हो रहा है वो हम तुरंत पता कर लेते हैं, क्योंकि नेचुरोपैथी और आयुर्वेद इस फील्ड में बहुत आगे निकल चुका है। इसीलिए आप लोगों को welcome है। अब ये बीमारी लाइलाज नहीं रहेगी, अब मालूम चल चुका है कि रीजन क्या क्यों हो रहा है ऐसा, इसीलिए आप लोगों को welcome है। आप आइए, kidney के किसी भी स्टेज में, स्टेज 1, 2, 3, 4, 5 या GFR कितना भी घट गया हो, ये वापस से ठीक होने की उम्मीद रहती है। धन्यवाद।